shafaq naaz का बड़ा खुलासा, क्या भाई Sheezan khan की वजह से टूटी shafaq naaz की एंगेजमेंट? आखिर क्या है एंगेजमेंट टूटने के पीछे की बड़ी वजह? हे गाइस, मैं हूं दामिनी और आप देख रहे हैं First India Telly. TV industry के जानी मानी एक्ट्रेस shafaq naaz ने अब अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि आखिर क्या भाई Sheezan khan की वजह से एक्ट्रेस की एंगेजमेंट टूट गई है। वेल, फैंस को ये जानकर भी काफ़ी ज़्यादा झटका लगा है कि shafaq naaz की एंगेजमेंट अब से दो महीने पहले ही टूट चुकी है और वो भी उनके उस बॉयफ्रेंड के साथ जिनके साथ वो तीन साल से भी ज़्यादा रिलेशनशिप में थी। जी हाँ, तीन साल से डेट कर रही थी shafaq naaz अपने बॉयफ्रेंड को, लेकिन जब शादी की बारी आई तो एंगेजमेंट से पहले ही shafaq naaz की एंगेजमेंट टूट गई। फिर क्या है पूरा मामला, जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। वेल, अगर बात करें shafaq naaz के पर्सनल लाइफ की तो साल दो हज़ार तेईस मई में, यानी इसी साल shafaq naaz तीन साल तक अपने बॉयफ्रेंड को डेट करने के बाद उनके साथ एंगेजमेंट करने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। इसके अलावा इसी महीने उन्होंने कोर्ट मैरिज करने की भी तय की थी, लेकिन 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 उनके एंगेजमेंट से पहले ही उनकी सगाई टूट गई। वेल, shafaq naaz के एंगेजमेंट के टूटने के बाद उनके फैंस को बड़ा झटका लगा था। वेल, अब रिसेंटली shafaq naaz ने मीडिया से बातचीत के दौरान अपने एंगेजमेंट को लेकर कई बड़े सवाल से पर्दा उठाया है। इस दौरान एक्ट्रेस ने खुलासा किया कि सगाई उसके बाद शादी कुछ गलतफहमियों के कारण पोस्टपोन करनी पड़ी। उन्होंने कहा, शादी में सिर्फ दो व्यक्ति ही शामिल नहीं होते बल्कि उनके पूरे परिवार शामिल होते हैं। जब दो परिवार एक साथ मिलते हैं तो मतभेद पैदा होता है। हर परिवार में शादी के समय पर समस्याएं होती हैं और थोड़ी असहमति रहती है, खास करके लव मैरिज में। दुख की बात है कि हमारे परिवारों में भी कुछ गलतफहमियां थी, लेकिन मैं किसी को दोष देना नहीं चाहती। वेल, इतना ही नहीं, एक्ट्रेस ने बल्कि इस बात को लेकर भी खुलासा किया कि अब दोनों के बीच चीज़ें बेहतर हैं। शफक ने कहा, हम साथ हैं लेकिन इस साल शादी नहीं कर सकेंगे, शायद यह सही समय नहीं है। देखते हैं कि भविष्य में हमारे लिए क्या मायने रखता है। वेल, इसके बाद जब shafaq naaz से ये सवाल किया गया कि क्या उनकी ये सगाई उनके भाई Sheezan khan की वजह से टूटी है क्योंकि वो तुनिशा शर्मा मामले में जेल गए थे, तो इस पर एक्ट्रेस ने साफ-साफ इनकार कर दिया कि उनकी सगाई और शादी के टूटने के पीछे की वजह उनका भाई तो बिल्कुल भी नहीं है। जैसा कि उन्होंने बताया कि फैमिली के बीच कुछ मतभेद थे जिसकी वजह से सगाई को पोस्टपोन करना पड़ा। वेल, बात करें अगर shafaq naaz के प्रोफेशनल लाइफ की तो shafaq naaz ने mahabharat शो से हर घर हर दिल में अपनी एक खास जगह बनाई है, क्योंकि mahabharat में उन्होंने माता कुंती का रोल जो प्ले किया था। इतना ही नहीं, shafaq naaz गुम है किसी के प्यार में सीरियल में भी श्रुति का रोल निभाती हुई नजर आई थी। वेल, shafaq naaz की ये बातें सुनने के बाद क्या लगता है आपको कि क्या shafaq naaz जल्द ही शादी के बंधन में बन सकती हैं? इस पर क्या है आपका रिएक्शन? आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताएं। टेलीविजन से जुड़े हर छोटे बड़े अपडेट्स के लिए देखते रहें First India Telly. चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।